हेलो स्टूडेंट, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for Engineering Mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। स्टूडेंट, मैं आज बताना चाहता हूं कि 2D के अंदर आज मैं आपके सामने HYPERBOLA बताऊंगा और HYPERBOLA के अंदर लाइक HYPERBOLA की इक्वेशन क्या होती है, रेक्टेंगुलर HYPERBOLA क्या होता है, कॉन्जुगेट HYPERBOLA क्या होता है, HYPERBOLA अगर आपको दे रखा है तो उसकी Foci कैसे निकालते हैं, उसकी Latus रेक्टम कैसे निकालते हैं, मतलब लेंथ ऑफ Latus रेक्टम कैसे निकालते हैं, डायरेक्ट्रिक्स का कंसेप्ट है, देन फोकस निकालना, ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड एसेंट्रिसिटी का कंसेप्ट भी यहाँ पे बताने वाला हूँ। प्लस कोई भी अगर हमारे पास आप पॉइंट दे रखा है एंड डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन दे रखी है एंड then आपके पास यहाँ पे एसेंट्रिसिटी दे रखी है, तो आप कैसे HYPERBOLA की इक्वेशन निकालेंगे ये भी मैं आपके सामने बताने वाला हूँ। सो सुन देखिए, सो सुन बात करेंगे डेफिनेशन। सबसे पहले, a hyperbola is the locus of point which moves so that the ratio of distance from the fixed point that is called focus to its perpendicular distance from the fixed straight line that is called directrix bears a constant ratio. इसमें ये कि यही डेफिनेशन हम एलिप्स में भी पढ़ते हैं। एलिप्स में यही पढ़ते हैं कि फोकस से किसी पर्टिकुलर पॉइंट के डिस्टेंस और उस पॉइंट से डायरेक्ट्रिक्स की परपेंडिकुलर डिस्टेंस का रेशियो ई के बराबर होता है, एसेंट्रिसिटी के बराबर होता है। पर सुन, इलिप्स में जो ई की वैल्यू होती है वो एक से छोटी होती है और यहाँ पे जो होता है ई की वैल्यू वो एक से बड़ी होती है। ये ध्यान देने की जरूरत होती है। तो स्टूडेंट यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि ये हमारे पास यहाँ पे फोकस है, है ना, ये हमारे पास फोकस दे रखा है और ये पॉइंट पी है हमारे पास। तो ये बोलता है कि एस पी और यहाँ से इसकी डिस्टेंस पी एम, यार ये हमारे पास किसके बराबर होगा, ई के बराबर होगा, और यहाँ पे जो ई होता है वो एक से बड़ा होता है, राइट। तो कभी-कभी एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन बन जाता है कि आपके पास ये लाइन की इक्वेशन दे रखी है, ये फोकस दे रखा है और आपसे पूछे कि, और एसेंट्रिसिटी दे रखी है और आपसे पूछे कि यार what is the equation of this hyperbola, तो आप आराम से ये वाला कंसेप्ट लगा के कर सकते हैं। इसमें मैं एक क्वेश्चन आपको आगे बताने वाला हूँ। सो सुन देखिए, अब इसमें एक और चीज ध्यान देने की जरूरत है कि यहाँ पे जो HYPERBOLA होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। एक तो हमारे पास standard form of the hyperbola होता है, that is x square upon a square minus y square upon b square is equal to one, और ये HYPERBOLA हमारे पास एक्स Axes पे बनता है, राइट। और यहाँ पे ये इसकी दोनों क्या होती है, डायरेक्ट्रिक्स होती है, इसका फोकस भी हमारे पास जो होगा वो एक्स Axes पे लाई करता है। पर स्टूडेंट जब हम बात करेंगे कॉन्जुगेट HYPERBOLA, तो उस वाले केस में x square upon a square plus y square upon b square is equal to one और माइनस यहाँ पे एक्स के आगे लेता है, मतलब एक्स की टर्म के आगे माइनस रहता है। तो यहाँ पे जो हमारे पास फोकस होता है वो वाई Axes पे होता है और ये जो HYPERBOLA बनता है ये हमारे पास वाई Axes पे बनता है। ये ध्यान देने की जरूरत है। तो this hyperbola is known as a conjugate hyperbola, right. अब हम इन दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे। मैं जितने भी पैरामीटर्स है, लाइक जैसे Foci है, डायरेक्ट्रिक्स है, लेंथ ऑफ Latus रेक्टम है, एसेंट्रिसिटी, ये सब बताऊंगा। इसके लिए तो आपको बस उसको रिप्लेस कर देना है, मतलब जो भी हमारे पास एक्स के कोऑर्डिनेट है उसको वाई कोऑर्डिनेट से रिप्लेस कर देंगे तो आप आराम से इसके भी वो पैरामीटर्स निकाल सकते हैं। सो सुन देखिए, सुन एक और कंसेप्ट होता है, this concept is known as a rectangular hyperbola. Soon rectangular hyperbola क्या होता है, If in any hyperbola a is equal to b, then this hyperbola is called as a rectangular hyperbola और इसकी इक्वेशन ये होती है x square minus y square is equal to a square, right. और एक और चीज बताना चाहता हूं कि यहाँ पे हमारे पास एक डेफिनेशन होती है कि in any hyperbola if asymptotes are perpendicular then this is called a rectangular hyperbola. अगर हमारे पास कोई भी HYPERBOLA दे रखा उसकी अगर हम यहाँ पे Latus Rectum खींचे, आप देख जानते हो ये हमारे पास क्या होती है, इसकी Latus Rectum होती है जो कि इस कर्व को इनफाइनाइट पे टच करती है। तो इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है वो क्या होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो वो हमारे पास क्या होता है स्टूडेंट, रेक्टेंगुलर HYPERBOLA कहलाता है। और एक और एग्जांपल मैं देता हूं सुनिए, x y is equal to one आपने पढ़ा होगा, ये भी हमारे पास एक रेक्टेंगुलर HYPERBOLA होता है। और आप देखते हो यार इसका जो कर्व होता है हमारे पास ऐसा होता है, राइट। ये हमारे पास कर्व होता है, हम जानते हैं ये जो एक्स Axes है और वाई Axes है दोनों इसकी असिम्प्टोट होती है, इन दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल होता है। मतलब ये भी हमारे पास क्या होगा, by the another definition you can say this is a rectangular hyperbola, right. So ये हमारे पास रेक्टेंगुलर HYPERBOLA का कंसेप्ट होता है। अब बात करेंगे basic terminology for the hyperbola, जैसे कि एलिप्स में होता है डिक्टो है, बस सिर्फ यहां पे ई की जो वैल्यू होती है वो एक से बड़ी होती है, सब के सब पैरामीटर यहां पे सेम होते हैं। जैसे बात करें यहां पे इसका फोकस तो वो प्लस ए कॉमा जीरो, वहां पे भी इलिप्स में ये होता था। इसमें IT पे जाके आप इलिप्स का वीडियो देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इसमें यहाँ पे कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टिसेस, वहां पे भी a a plus minus a comma zero होता है। एसेंट्रिसिटी, इसमें b square is equal to a square one minus e square होता है, यहाँ पे ई स्क्वायर माइनस वन होता है। भाई साहब इसका रीजन ये है कि यहाँ पे ई एक से बड़ा है इसलिए यहाँ पे ई स्क्वायर माइनस वन करते हैं, वहां पे ई की वैल्यू छोटी होती है इसलिए वहां पे वन माइनस ई स्क्वायर होता है। ये डिफरेंस होता है एलिप्स एंड HYPERBOLA की एसेंट्रिसिटी के फार्मूले में, राइट। इसमें इक्वेशन ऑफ द डायरेक्ट्रिक्स, भाई साहब वहां पे भी x is equal to plus minus a by e होता है। And length of latus rectum वहां पे भी टू बी स्क्वायर अपॉन होता है, यहां भी टू बी स्क्वायर, सबका सब सेम है, बस डायग्राम का थोड़ा डिफरेंस है और कंसेप्ट में ई की जो वैल्यू होती है वो एक से बड़ी होती है, राइट। सेम टू सेम यहां पे अगर आप बोले कि सर अगर हमारे पास कॉन्जुगेट HYPERBOLA दे रखा है, मतलब हमारे पास अगर सर ऐसा HYPERBOLA दे रखा है तो यार सर उस वाले केस में हमारे पास पैरामीटर्स क्या होंगे, तो यार उस वाले केस में इसका जो फोकस हो जाएगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा, zero comma plus minus b e हो जाएगा, राइट। अगर आपसे पूछे कि सर कोऑर्डिनेट ऑफ वर्टाइसेस क्या हो जाएगा, तो sir coordinate of vertices zero comma plus minus b हो जाएगा। अगर आपसे बोला जाए कि सर एसेंट्रिसिटी के फार्मूला क्या हो जाएगा, तो भाई साहब a square is equal to b square e square minus one हो जाएगा। अगर आपसे बोले कि इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स क्या हो जाएगा, तो भाई साहब y is equal to plus minus b by e हो जाएगा। आपसे बोले कि sir length of latus rectum क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर अपॉन बी हो जाएगा। तो ये सब के सब पैरामीटर कॉन्जुगेट HYPERBOLA के लिए हो जाएंगे, ये आप समझ लीजिए, इसका आप आराम से समझ सकते हैं। इसमें यहाँ पे जो आ, हम एलिप्स की बात करें तो वहां पे मेजर Axes और माइनर Axes होती है, यहाँ पे थोड़ा सा नाम चेंज हो जाता है। यहाँ पे जो हमारे पास Axes होती है उसको एक तो ट्रांसवर्स Axes बोलते हैं, एक कॉन्जुगेट Axes बोलते हैं। सुन ट्रांसवर्स Axes जो होती है वो ए डैश ए होती है, है ना, ये हमारे पास ट्रांसवर्स Axes होती है, और कॉन्जुगेट Axes जो होती है वो हमारे पास क्या होती है, बी बी डैश होता है। ये this axis is known as a transverse axis, right. So सुन ये जो हमारे पास होती है बी बी डैश, ये हमारे पास क्या कहलाती है, सुन कॉन्जुगेट Axes कहलाती है, राइट। वहां पे हम मेजर और माइनर बोलते हैं, यहाँ पे हमारे पास इस नाम से इसको हम बोलते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं, इसमें बात करेंगे HYPERBOLA की इक्वेशन के लिए, जो उसकी बेसिक डेफिनेशन होती है उससे हम कैसे HYPERBOLA की इक्वेशन निकालते हैं। इसमें आपसे बोला जा रहा है कि फोकस हमारे पास वन कॉमा टू दे रखा है, इसकी डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन हमारे पास ये दे रखी है और इसकी एसेंट्रिसिटी हमारे पास रूट थ्री दे रखी है। आपसे ये बोला जा रहा कि यार इस HYPERBOLA की इक्वेशन क्या होगी। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर हम बात करें HYPERBOLA की एक आ, मतलब यहाँ पे डायग्राम को लेके, तो सुन यहाँ पे हमारे पास ये दे रखा है वन कोमा टू, ये इसका फोकस दे रखा है। मान लीजिए ये पॉइंट हमारे पास एक्स कोमा वाई है और यार ये जो लाइन है, मतलब जो हमारे पास डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन दे रखी है, ये हमारे पास डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन दे रखी है that is two x plus y. मैंने मान ली, देखो ये जरूरी नहीं कि यही हुआ ना, बोलोगे सर गुरु जी ये तो आप गलत ग्राफ बना रहे हो, ये थोड़ी होता है क्या, है ना। भाई साहब मैं खाली एक अजम्पशन दे रहा हूँ कि ऐसा होगा ये, बट ये मतलब थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा भी हो सकता है, राइट। तो मैं बताना चाह रहा हूँ यहां से इसकी डिस्टेंस और यहां से इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस का रेशियो हमारे पास क्या होता है, एसेंट्रिसिटी के बराबर होता है, राइट। तो सुन मैं बताना चाह रहा हूँ कि हमारे पास क्या होता है, सुन मैं इसको ले लेता हूँ एस, इसको ले लेता हूँ पी और इसको ले लेता हूँ मैं एम। तो हम जानते हैं कि एस पी है ना is upon P M is equal to हमारे पास क्या होता है, सुन ई होता है। अब एस पी सुन यहाँ से इसकी डिस्टेंस क्या होगी, सुन मैंने यहाँ पे अल्फा बीटा लिया है, मतलब अल्फा बीटा से करें, यहाँ पे मैं एक्स वाई ले रहा हूँ तो परेशान होने की जरूरत नहीं, गुरुजी आप क्या कर रहे हो, कभी कभी अल्फा बीटा ले रहे हो तो मैं एक्स वाई ले रहा हूँ, राइट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सुन यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा ये एक्स माइनस वन का, इसमें ये होगा हमारे पास एक्स माइनस वन का whole square plus y minus two का होल स्क्वायर का अंडर रूट, है ना, ये डिस्टेंस है, अपॉन इससे इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो इसमें जहां पर भी ये हमारे पास इक्वेशन, जहां पर एक्स वहां एक्स ही रखना, जहां वाई वहां पे वाई रखना है ना, तो ये आ जाएगा हमारे पास two x plus y minus one upon under root of, इसमें इसका स्क्वायर होगा four plus one, right, is equal to हमारे पास यहाँ पे कितना दे रखा है सुन, रूट थ्री दे रखा है, राइट। इसमें क्या करेंगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, है ना, एंड then बाद में इसका होल स्क्वायर कर लेंगे। तो मैं इसको एक बार क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूँ, तो हम जानते हैं इसको खोलेंगे अपन, तो ये आएगा x square plus y square minus का टू एक्स माइनस का फोर वाई एंड पाँच इज इक्वल टू ये आएगा हमारे पास रूट थ्री, इसको लिखेंगे two x plus y minus one upon नीचे क्या आएगा सुन रूट फाइव आएगा। इसका होल स्क्वायर कर दीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, होल स्क्वायर करेंगे तो तीन बटा पाँच हो जाएगा, पाँच इधर आ गया है ना, तो ये आएगा हमारे पास x square plus y square minus two x minus का फोर वाई प्लस का फाइव एंड ये आएगा हमारे पास three two x plus y minus one का होल स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए एंड then आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका आंसर आएगा। तो यार इस तरह से बहुत इजीली इस कंसेप्ट को सॉल्व कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे पॉइंट अल्फा बीटा ले लिया, तो यार अल्फा बीटा पॉइंट से उसकी डिस्टेंस ये और अल्फा बीटा से इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये है ना, and is equal to root three, cross multiply किया, अल्फा बीटा में इक्वेशन आई, लास्ट में इसको एक्स वाई रख दिया, राइट। तो इस तरह से भी इसको हम कर सकते हैं। इसमें आगे बढ़ते हैं।
हमारे पास नेक्स्ट ये दे रखा है कि अगर हमारे पास ये HYPERBOLA दे रखा है तो आपसे सभी पैरामीटर्स की वैल्यू निकालने के इसके एसेंट्रिसिटी क्या होगी, Foci क्या होगा, इसका लेंथ ऑफ Latus Rectum क्या होगा, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स क्या होगी। तो सुन, जब भी हमारे पास ऐसे क्वेश्चन दे रखा है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे कि हमारे पास जो HYPERBOLA है वो किस टाइप का, कहीं कॉन्जुगेट है या स्टैंडर्ड HYPERBOLA है। तो सुनिए आएगा हमारे पास nine x square upon one forty four minus sixteen y square upon one forty four is equal to one. इसको कैंसिल करेंगे तो सुनिए आएगा एक्स स्क्वायर, उसको करेंगे तो ये सोलह आएगा minus y square upon nine is equal to one. तो आप देख रहे हो सुनिए यहाँ पे हमारे पास ए स्क्वायर की वैल्यू सिक्सटीन, बी स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास नाइन आ रही है, तो हमारे पास ए की वैल्यू फोर और बी की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, थ्री आ जाएगी, राइट। अब हमारे पास ये आ गया। सबसे पहले हम इसके एसेंट्रिसिटी निकालेंगे। एसेंट्रिसिटी का फार्मूला क्या होता है, सुन b square is equal to a square e square minus one होता है। तो इसमें बी स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास कितनी नाइन है, ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी सिक्सटीन है, ई स्क्वायर माइनस वन तो ये सोलह यहाँ चला जाएगा, ई स्क्वायर माइनस वन तो ये आएगा नाइन बाई सोलह, एंड then उसको आप उधर ले लीजिए तो e square is equal to nine by सोलह प्लस वन आएगा तो सोलह और नौ पच्चीस, तो इसमें आएगा ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटीन। तो यार ई की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, इसमें फाइव बाई फोर आ जाएगी, राइट। तो यार ये हमारे पास क्या आएगी, इसमें एसेंट्रिसिटी आएगी। कभी कभी स्टूडेंट गलत फार्मूला यूज कर लेता है, राइट। अब मान लीजिए आपने गलत फार्मूला यूज करके वन माइनस ई स्क्वायर कर दिया, तो आपको कैसे पता पड़ेगा गलत फार्मूला। अगर हमारे पास ई की वैल्यू एक से बड़ी नहीं आ रही है तो यार आप कहीं गड़बड़ कर रहे हो। जब हमारे पास HYPERBOLA होगा तब ई की वैल्यू एक से बड़ी आनी चाहिए, राइट। जैसे अगर आप फार्मूला थोड़ा चेंज कर दोगे तो हो सकता है यहाँ पे चार बटा पाँच आ जाए, राइट, मतलब फिर गलत है, है ना। तो आप इस तरह से चेक भी कर सकते हैं, राइट। अब बात करें इसमें Foci, तो इसकी Foci क्या होती है हमारे पास, plus minus a e comma zero, right. तो हम जानते हैं ए, इसमें ए की वैल्यू हमारे पास कितनी फोर है, ये हमारे पास कितना होगा five by four comma zero, right. Four से फोर कैंसिल करेंगे तो सुनिए आएगा plus minus five comma zero, ये इसका फोकस आ जाएगा, राइट। इसमें लेंथ ऑफ Latus Rectum कितना होता है, इसमें to be square upon है, बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी दे रही है हमारे पास नाइन, तो यार two into nine by four cancel करेंगे तो नाइन बाई टू आ जाएगा, राइट। इसी टाइप से हम बात करेंगे इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स। इसमें इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स हमारे पास क्या होती है यार, plus minus a by e, यार ए की वैल्यू हमारे पास कितनी है, इसमें ए की वैल्यू हमारे पास दे रखी है फोर, ई की वैल्यू हमारे पास दे रखी है फाइव बाई फोर, फोर ऊपर चला गया तो यार प्लस माइनस सोलह बटा पाँच हो जाएगा, राइट। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, डायरेक्ट्रिक्स आ जाएगा। तो यार इस तरह से आप सभी पैरामीटर्स की वैल्यू बहुत ईजिली यहाँ पे निकाल सकते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं, सुन नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट कुछ क्वेश्चंस लेने वाले हूँ, वो कोई कंसेप्ट जो भी मैंने आपको बताया बस थोड़ा सा डिफरेंस है। इसमें यहाँ पे 225 को डिवाइड करेंगे तो ये आएगा x square twenty five upon two twenty five minus nine y square upon two twenty five is equal to one. इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो इसमें यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी एक्स स्क्वायर अपॉन नौ माइनस वाई स्क्वायर अपॉन यहाँ पे हमारे पास पच्चीस आ जाएगा इज इक्वल टू वन। तो हम जानते हैं a square is equal to nine, b square is equal to twenty five, तो यार ए की वैल्यू हमारे पास थ्री, बी की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी फाइव आ जाएगा, राइट। अब हम सबसे पहले इसकी एसेंट्रिसिटी निकाल लेते हैं। तो ई स्क्वायर हमारे पास क्या आएगा सुन, b square is equal to a square e square minus one, ये हमारे पास फार्मूला होता है, है ना। तो सुन बी स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास कितनी है, ट्वेंटी फाइव है, है ना। ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी नाइन, ये आएगा हमारे पास ई स्क्वायर माइनस वन, राइट। तो सुन ई स्क्वायर माइनस वन जो आएगा वो पच्चीस बटा नौ आ जाएगा, राइट। ये वन उधर लेके जाइए, so e square is equal to twenty five by nine plus one हो जाएगा, राइट।
सिंप्लीफाई करेंगे, एलसीएम लेंगे तो यार ये हमारे पास आएगा thirty four by nine, right. तो यार इसको रूट लेंगे तो इसमें ये root thirty four upon three आ जाएगा। इसकी वैल्यू एक से ज़्यादा आ रही है, मतलब हम बिल्कुल सही चल रहे हैं, है ना। अब बात करेंगे इसकी Foci, है ना। तो हम जानते हैं इसकी जो Foci होती है वो हमारे पास क्या होती है, plus minus A E comma zero. इसमें प्लस माइनस ए की वैल्यू हमारे पास कितनी है, थ्री, और ये होगा हमारे पास thirty four by three comma zero. इसमें थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास इसकी जो Foci आ जाएगी वो हमारे पास आएगी root three four comma zero हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे एसेंट्रिसिटी, वो तो मैं निकाल दी है। अब बात करेंगे इसमें Latus Rectum, तो हम जानते हैं Latus Rectum हमारे पास कितना होता है, है ना। इसमें Latus Rectum की वैल्यू हमारे पास होती है two B square upon A, तो सुनिए आएगा टू बी स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास पच्चीस, ए की वैल्यू हमारे पास कितनी है थ्री, तो यार ये आएगा हमारे पास फिफ्टी बाय थ्री। तो यार ये हमारे पास क्या आ जाएगी, इसकी लेंथ ऑफ Latus Rectum आ जाएगी। तो यार इस तरह से इन सब की वैल्यूज आप निकाल सकते हैं। आपसे बोले कि यार डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन निकालो तो आप आराम से निकाल सकते हो। इसमें डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या होती है, plus minus A by E हो जाएगा। ए की वैल्यू रखो, ई की वैल्यू रखो तो आपके पास डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन भी आप इजीली निकाल सकते हैं। बात करेंगे आगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, if E and E dash with the eccentricity of the hyperbola and its conjugate hyperbola, then आपको ये प्रूव करना है कि one upon E square plus one upon E dash square is equal to one. इसमें मैं बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि दो टाइप के HYPERBOLA मैंने आपके सामने अभी डिस्कस किए थे। एक HYPERBOLA तो हमारे पास ये होता है, this hyperbola is known as a standard hyperbola. इसकी इक्वेशन होती है x square upon A square minus minus y square upon B square is equal to one. और हम जानते हैं कि इसकी जो एसेंट्रिसिटी का रिलेशन होता है वो हमारे पास ये होता है, है ना, ये मैंने आपको बताया था। अगर मैं इसका कॉन्जुगेट HYPERBOLA लूँ तो यार हम जानते हैं ये इसका कॉन्जुगेट HYPERBOLA होता है, राइट। और इसकी जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है, सुन यहाँ पे माइनस आ जाता है हमारे पास, राइट, ये हम जानते हैं यार, है ना। Clear is equal to one. मान लीजिए इसकी एसेंट्रिसिटी ई डैश है तो उस वाले केस में यहाँ पे हमारे पास जो रिलेशन होता है वो ये होता है, है ना, B square E dash square minus one, right. ये ध्यान देने की जरूरत है कि जिसके आगे नेगेटिव होगा वो हमारे पास ये आएगा। जैसे यहाँ पे बी वाई वाई मतलब वाई बी स्क्वायर के आगे नेगेटिव मतलब बी स्क्वायर यहाँ लेना है, यहाँ पे ए स्क्वायर के आगे नेगेटिव मतलब ए स्क्वायर यहाँ लेना, ये ध्यान देने की जरूरत है, राइट। अब हम क्या करेंगे, सुन यहाँ पे वन बाई ई स्क्वायर मतलब ये वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए, प्रूव करेंगे तो वन आ जाएगा, राइट। तो सुन वही हम करने वाले हैं। तो यहाँ क्या करेंगे, ई स्क्वायर माइनस वन, तो ये आएगा हमारे पास B square upon A square. इसमें E square is equal to क्या आएगा, ये B square upon A square plus one. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यार ये आएगा हमारे पास B square upon A square upon A square हो जाएगा। तो यार मैं यहाँ पे करूँगा ई की वैल्यू, तो ये आएगा हमारे पास रूट ऑफ बी स्क्वायर। अच्छा आपको तो रूट तो चाहिए नहीं भाई साहब, अपन उल्टा कर लेते हैं इसको ना, सबसे बेस्ट है इसको मैं उल्टा कर लेता हूँ, है ना, क्योंकि मुझे चाहिए one upon E square, right. तो ये आएगा हमारे पास A square upon A square plus B square. इसी टाइप से इसकी बात कर लेते हैं अपन। तो सुनिए आएगा A square upon B square is equal to E dash square minus one. तो यार हम जानते हैं E dash square is equal to A square upon B square plus one हो जाएगा, राइट। तो यार ये आएगा E dash square is equal to A square plus B square upon B square आ जाएगा, राइट। तो सुनिए यहाँ पे one upon E dash square की जो वैल्यू आएगी वो आएगी B square upon A square plus B square होगा। सुनिए हमारे पास रिजल्ट वन है।
ये हमारे पास रिजल्ट टू है, दोनों को जोड़ लीजिए आप, है ना। तो यार वन प्लस टू करेंगे तो यार थोड़ा सा मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, राइट। तो जब टू दोनों को चेंज करें, ऐड करेंगे तो one by E square plus one by E dash square is equal to ये आएगा हमारे पास A square upon A square plus B square, और ये आएगा B square upon A square plus B square. इसमें यहाँ पे इसका एलसीएम लेंगे तो यार ये आएगा A square plus B square, तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास A square plus B square, इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी वन, और यही हमें यहाँ पे क्या करना था, प्रूव करना था, राइट। तो इस तरह से हम इसको बहुत ईजिली यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। इसमें ये वाला क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स के लिए दे रहा हूँ। आपसे बोला जा रहा है कि ये हमारे पास HYPERBOLA की इक्वेशन दे रखी है और आपको ये पता लगाना है कि इसकी जो एसेंट्रिसिटी होगी वो क्या होगी। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए और इसको सॉल्व करने में आपको कितना सेकंड्स लगा वो मुझे ज़रूर बताइए। इसमें लास्ट में मेरी प्लेलिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं टू डी में, जहाँ पर मैंने straight line, circle and ellipse and मैंने अभी आपके सामने HYPERBOLA स्टार्ट किया। और ये जो चैनल है नया वाला वो CSIR NET GATE और IIT JAM exam के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। तो यार यहाँ जाके मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए सो that कि आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। धन्यवाद।